नमस्कार दोस्तों, संस्कृत वागीश्वरी कक्षा में आपका फिर से स्वागत है और मैं हूं प्रतिभा आर्या। दोस्तों, आज हम अध्ययन करेंगे बृह्त्त्रयी का। आपने संस्कृत साहित्य में बार बार सुना होगा कि अमुक अमुक जो रचना है ये बृह्त्त्रयी के अंतर्गत आती है या लघुत्रयी के अंतर्गत आती है। तो ये दोनों क्या हैं, आज इसके बारे में अध्ययन करेंगे। इनमें से आज सबसे पहले हम देखेंगे बृह्त्त्रयी क्या है। तो बृह्त्त्रयी, पहले तो इस शब्द को समझते हैं कि बृह्त्त्रयी क्या है। इनमें दो शब्द हैं। सबसे पहला जो शब्द है वो है बृहत और दूसरा शब्द है त्रयी। तो ये जो पहला शब्द है बृहत, इसका अर्थ होता है बड़ा या बड़ी। त्रयी यानी कि तीन चीज़ों का समूह जो होता है इसको त्रयी कहा जाता है। तो यानी कि तीन बड़ी चीज़ों का समूह। अब बात अगर साहित्य की हो रही है तो इसका मतलब तीन बड़े साहित्य, उनका समूह। और यहाँ पर हम जो बात कर रहे हैं मुख्य रूप से ये महाकाव्यों की बात कर रहे हैं, यानी कि संस्कृत साहित्य के वे तीन महाकाव्य जो बहुत बड़े हैं और आलंकारिक दृष्टि से, काव्यशास्त्रीय दृष्टि से संस्कृत साहित्य में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। इन तीन महाकाव्यों को मिलाकर के बृहत त्रयी बनाई गई है, यानी कि संस्कृत साहित्य की तीन बड़े महाकाव्य इसके अंतर्गत सम्मिलित हैं। अब अध्ययन करते हैं कि इसमें कौन-कौन से हैं। तो बृहत्त्रयी के अंतर्गत तीन महाकाव्य आते हैं। पहला महाकाव्य है किरातार्जुनीयम, दूसरा है शिशुपालवधम और तीसरा है नैषधीय चरितम। तो इन तीनों महाकाव्यों में ऐसा क्या है? पहली बात वृहत, जैसा कि इन्होंने कहा कि ये रचनाएं संस्कृत साहित्य में बहुत बड़ी है, एक में 18, एक में 20, एक में 22 सर्ग हैं। दूसरी बात ये कि संस्कृत साहित्य के अंतर्गत जितने काव्यशास्त्री होते हैं, जितने अलंकार शास्त्री हुए हैं, उन्होंने महाकाव्य का जो जो लक्षण कहा है वो लक्षण महाकाव्य के रूप में पूर्ण रूप से ये घटित होता है इनके ऊपर। और एक ये आदर्श महाकाव्य संस्कृत साहित्य के आगे आने वाले भविष्य के जितने भी लेखक हैं उन सभी के लिए एक आदर्श है। यानी कि इन महाकाव्यों के अंतर्गत जो जो लक्षण दिए गए हैं उन लक्षणों को भी घटित करता है, साथ ही आने वाले जो लेखक हैं, जो नवीन लेखक हैं, उनके लिए भी उदाहरण प्रस्तुत करता है। आलंकारिक दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तीनों ही ग्रंथ इतिहास की बहुत सुंदर सामग्री को विस्तार पूर्वक हमारे समक्ष प्रस्तुत करते हैं। दूसरी चीज़, प्रकृति चित्रण तीनों में ही बहुत अच्छा है। और साथ ही संस्कृत साहित्य के तीन महान कलाकारों को, यानी कि इन लेखकों को समाज के सामने लाए गए हैं इन महाकाव्यों के द्वारा, और उस समाज की जो तात्कालिक परिस्थितियाँ थी और साथ ही जो समस्याएं थी उन सभी का एक इतिहास देखने का स्रोत भी हम इन तीन महाकाव्यों को कह सकते हैं। तो आइए एक एक करके इस बृहत त्रयी के अंतर्गत परिगणित तीनों प्रमुख ग्रंथों का अध्ययन करते हैं। इसमें सबसे पहला आता है दोस्तों किरातार्जुनीयम। ये इनकी सर्गों की संख्या के अनुसार क्रमबद्धता इसमें ला दी है। सबसे पहला जो ग्रंथ है इसमें आता है किरातार्जुनीयम। किरातार्जुनीयम महाकाव्य जो कि भारवी के द्वारा लिखा गया है, इसके अंतर्गत 18 सर्ग हैं और ये महाभारत के वन पर्व से संकलित एक छोटी सी कथा है। उस कथा का विस्तार रूप करके इन्होंने 18 सर्गों में लिख दिया है। यानी कि यहाँ पर जो नायक है वो अर्जुन है और अर्जुन जो है वो किरात वेशधारी शिव और अर्जुन दोनों का जो युद्ध होता है, ये युद्ध इसके अंतर्गत विस्तार पूर्वक वर्णित है। मुख्य रूप से इसमें नाम दिया गया है शीर्षक। शीर्षक है किरातार्जुनियम, यानी कि किरात वेशधारी जो शिव है और अर्जुन है, इन्हीं दोनों पात्रों के इर्द गिर्द ये संपूर्ण जो रचना है वो फिरती है। इसके अंतर्गत क्या होता है कि जो अर्जुन है ये पाशुपत अस्त्र की सिद्धि सिद्धि के लिए इंद्रकील पर्वत पर तपस्या करता है और उस तपस्या की परीक्षा के लिए शिवजी किरात का वेश धारण करके आते हैं, उनकी परीक्षा लेते हैं, अंततः वो पास होते हैं और उनको वो शस्त्र दिया जाता है। इस प्रकार से ये कथा है, उसको बहुत विस्तृत पूर्वक यहाँ पर दिखाया गया है। इसके अंतर्गत पांचाली रीति आती है, प्रासाद गुण है, प्रासादिकता है, बहुत ही सुंदर मनोरम वर्णन है, प्रवाह पूर्णता है, काव्यशास्त्रीय ढंग से तो सुंदर है ही, प्रकृति का भी चित्रण बहुत सुंदर किया है, इंद्रकील पर्वत का भी चित्रण बहुत सुंदर किया है, साथ ही युद्ध का भी उसी प्रकार से बहुत सुंदर वर्णन किया गया है इसमें। अतः यहाँ पर दो वीरों का जो युद्ध है, बहुत वीरों वीरतापूर्ण जो चमत्कृत काव्य है ये इसके अंतर्गत, अतः इसमें वीर रस है। यदि बात की जाए इस प्रसिद्ध महान ग्रंथ की टीका की, तो इसके ऊपर टीका लिखी गई है घंटापथ। घंटापथ नाम की टीका किरातार्जुनियन पर लिखी गई एक बहुत ही महत्वपूर्ण टीका है। इसके जो लेखक हैं वो मल्लीनाथ जी हैं। अब इस महाकाव्य के अंतर्गत सबसे पहले विचित्र मार्ग का श्री गणेश किया गया। विचित्र मार्ग किसे कहते हैं? विचित्र मार्ग कहते हैं जब जो काव्य है उसमें चित्रात्मकता आ जाती है। जब उत्तम, मध्यम, अधम काव्य, तीनों काव्यों को जो हम प्रकार पढ़ेंगे, उन काव्यों के प्रकार में हम इसको और अच्छे से पढ़ेंगे। इन्होंने विचित्र मार्ग का सर्वप्रथम शुभारंभ किया संस्कृत में। तो एक वर्ण के इन्होंने छंद भी बनाए हैं, एक वर्ण के पद्य भी इन्होंने बनाए हैं, न नो नु नुन्नो नुन्नो नो इत्यादि। अगर आपने पढ़ा हो तो उसका हम अध्ययन काव्यशास्त्रीय दृष्टि से काव्य के जो भेद होते हैं उसमें हम अध्ययन करेंगे। अब बात करते हैं इस काव्य के जो लेखक हैं भारवी जी, उनके विषय में। देखिए, सबसे पहले भारवी जी का नामोल्लेख हमको मिलता है, वो मिलता है एहोल शिलालेख में। एहोल शिलालेख में कालिदास जी और भारवी, इन दोनों का ही वर्णन है। यानी कि कालिदास के आसपास के समय में भारवी भी हो चुके थे। इनका समय माना जाता है छठी शताब्दी का अंत और सातवीं शताब्दी का प्रारंभ, यानी कि 550 से लेकर के 650 के बीच बीच माना जाता है। तो मूल नाम जो इनका है भारवी जी का, ये दामोदर था। इनके पिताजी का नाम नारायण स्वामी था। जो आचार्य दंडी हैं, जो काव्यादर्श के रचयिता हैं, ये उनके दादा हैं, यानी भारवी जी दादा हैं और ये दंडी जी पोते हैं इनके। इनके विषय में कहा जाता है आतपत्र भारवी, भारवेर अर्थ गौरवम, यानी कि अर्थ गौरव के लिए भारवी का ग्रंथ बहुत ही महत्वपूर्ण है।
भारवेर अर्थ गौरवम इस प्रकार से हम पढ़ा करते हैं। साथ ही जो भारवी जी हैं, इनके विषय में प्रसिद्ध है कि नारिकेल फल सम्मितम भारवेर वच, यानी कि भारवी जी का जो वाणी है, उनका जो काव्य है, ये बिल्कुल नारिकेल फल यानी कि नारियल के फल के समान है, जो कि बाहर से बहुत ही कठोर होता है और अंदर पूरी तरह से रससिक्त, रसयुक्त होता है। यदि कोई व्यक्ति इनके दुरूह शब्दार्थ को पढ़ने में इसके समर्थ है, पढ़ने के योग्य है, संस्कृत को जानने वाला है, व्याकरण प्रक्रियाओं को और काव्यशास्त्रीय प्रक्रियाओं को जानता है, तो ऐसे व्यक्ति को बहुत ही रस प्राप्त होगा इनका काव्य पढ़ करके, अन्यथा उनको ये विचित्र काव्य लगेगा। अब बात करते हैं कि इन्होंने काव्य का प्रारंभ श्री शब्द से किया है, श्री शब्द से, लेकिन प्रत्येक सर्ग के अंत में लक्ष्मी शब्द भी प्रयोग किया है। तो इन्होंने जो लक्ष्मी शब्द का हर, हर एक सर्ग के अंदर प्रयोग किया है, इसके कारण किरातार्जुनीयम को लक्ष्म्यंत काव्य भी कहा जाता है, लक्ष्म्यंत काव्य। अब इसकी जो घटना है वो हम बता ही चुके हैं। अर्जुन जो है इंद्रकील पर्वत पर तपस्या करते हैं, एक मूक नाम का सुअर होता है, उस जंगली सुअर पर इस बात पर लड़ाई हो जाती है कि शिवजी ने पहले तीर मारा कि अर्जुन ने पहले तीर मारा, तो उन दोनों में द्वंद्व युद्ध होता है। युद्ध का बहुत ही सुंदर वर्णन इसमें किया गया है, अतः यहाँ पर वीर रस प्रधान ये रचना है। तो शिवजी और अर्जुन इन दोनों चरित्रों के विशेष वर्णन होने के कारण इसका शीर्षक भी बहुत ही सार्थक होता है किरातार्जुनीयम। तो इस प्रकार से बृहत्त्रयी की प्रथम रचना के विषय में हमने अध्ययन किया। अगली रचना के विषय में हम देखते हैं जो कि है शिशुपाल वधम। शिशुपाल वधम भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण महाकाव्य है। इतिहास की एक सामग्री लेकर उसको बहुत ही विस्तार का रूप दिया गया है। शिशुपाल वधम के ऊपर प्रथम सर्ग जो है, इसका प्रथम सर्ग प्रत्येक परीक्षा में पूछा जाता है। तो फर्स्ट ग्रेड स्कूल लेक्चरर के लिए, संस्कृत डिपार्टमेंट वाली फर्स्ट ग्रेड के लिए, नेट जेआरएफ के लिए, सभी के लिए महत्वपूर्ण है। तो यदि आप उसे पढ़ना चाहते हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर के आप उस पर एक अलग से वीडियो बनाया गया है, उसे देख सकते हैं। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी पेस्ट कर दूंगी। तो शिशुपाल वधम जो कि एक महाकाव्य है, महाकवि माघ के द्वारा लिखा हुआ है, इसमें 20 सर्ग हैं, 1650 इसमें पद्य हैं। इसका जो कथानक है बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो महाकाव्य, जो महाभारत है उसके सभा पर्व से लिया गया है। साथ ही यही एक घटना भागवत पुराण के अंतर्गत भी सम्मिलित है। इसका जो रस है ये वीर रस है, गौड़ी इसकी रीति है। इसके ऊपर सर्वप्रथम और सबसे सुंदर प्रसिद्ध जो टीका लिखी गई है उसकी टीका का नाम है सर्वंकषा। सर्वंकषा इसकी प्रसिद्ध टीका है जिसको कि मल्लीनाथ जी ने लिखा है। जिस तरह किरातार्जुनीयम लक्ष्म्यंत कहा जाता है, उसी तरह माघ जी के जो काव्य है इसको श्रयंत कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने काव्य के प्रारंभ में श्रीयपति ही इस प्रकार से लिख करके श्री शब्द से प्रारंभ किया है। साथ ही प्रत्येक सर्ग के अंत में इन्होंने श्री शब्द का प्रयोग किया है। अतः लक्ष्म्यंत काव्य के विषय में पूछा जाए तो किरातार्जुनीयम, श्रयंत काव्य के विषय में पूछा जाए तो शिशुपाल वधम। अब बात करते हैं इसके नायक की। नायक है इसमें श्री कृष्ण, प्रतिनायक है चेदी नरेश शिशुपाल।
तो इस प्रकार से शिशुपाल वधम, इसके अंतर्गत क्या होता है, नारद जी स्वर्ग से आते हैं और ये कहते हैं कि शिशुपाल का अत्याचार बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो उसका नाश करने के लिए हे श्री कृष्ण आप ही समक्ष सक्षम है। इसके पूर्व जन्म में भी आपने कंस के रूप में, रावण के रूप में इसका वध किया है और वर्तमान में जो आपके सामने समस्या है ये चेदी नरेश शिशुपाल के रूप में आ गया है। अब इसका भी वध कीजिए ताकि जो इसकी त्रासदी झेल रही है जनता उनको सुख प्राप्त हो और आपके भी राज्य की सीमाएं बढ़े। तो इस प्रकार से शिशुपाल का अंत करने के लिए इस काव्य का नाम जो है शिशुपाल वधम, इस प्रकार से बहुत ही सार्थक शीर्षक इसमें लिया गया है। अब बात करते हैं इस महाकाव्य के, एक सुंदर काव्य के रचयिता की। तो इसके रचयिता हैं महाकवि माघ, जो कि राजस्थान से संबंधित हैं। राजस्थान के जालोर में एक स्थान पड़ता है भीनमाल। ये भीनमाल को श्रीमाल भी कहा जाता है, श्रीमाल भी कहा जाता है, ठीक है। तो माघ जो हैं वो राजस्थान के रहने वाले थे और जब माघ ये वाली रचना कर रहे थे शिशुपाल वधम, तो उसी जगह जालोर के अंतर्गत यानी राजस्थान में भी उसी जगह ब्रह्मगुप्त नाम के बहुत ही विशेष जैसे घंटा माघ, उन्होंने सूर्य उदय और चंद चंद्रोदय यानी कि सूर्य तो अस्त हो रहा था और चंद्रमा उदित हो रहा था, तो दोनों तरफ यानी कि एक बीच में पर्वत है, एक तरफ पर्वत के एक तरफ सूर्य अस्त हो रहा है और दूसरी तरफ चंद्रमा उदय हो रहा है। तो उन्होंने बिल्कुल बहुत ही सुंदर इसका वर्णन किया, मानो किसी हाथी के ऊपर दो घंटे लटके हुए हैं, इस प्रकार से उन्होंने वर्णन किया। इस वजह से इतनी सुंदर वर्णन के कारण इनको घंटा माघ कहा जाता है। माघे संति त्रयोगुणा यानी कि पदलालित्य भी है, अर्थ गौरव भी है, ये सभी इनके अंतर्गत मौजूद हैं, इसलिए इनको माघे संति त्रयोगुणा, अर्थ गौरव भी, उपमा भी और पदलालित्य, तीनों चीज़ इनके अंतर्गत है इनके काव्य में, इसलिए इनको कहा जाता है माघे संति त्रयोगुणा। फिर मेघे माघे गतम वय यानी कालिदास जी का जो मेघदूत है और माघ, इन सभी को पढ़ने में, इन दोनों काव्यों को पढ़ने में जीवन खत्म हो जाता है तो भी कम है। फिर कहते हैं कि नवसर्ग कते माघो नव शब्दों न विद्यते, नवे सर्ग के अंत तक आते आते कोई नया शब्द संस्कृत में रह ही नहीं जाता है। इस प्रकार से जो महाकवि माघ हैं इनके विषय में उक्तियां प्रसिद्ध है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये हुई बृह्त्त्रयी की दूसरी रचना। अब अध्ययन करते हैं तीसरी रचना का। तीसरी रचना है दोस्तों नैषधीय चरितम। नैषधीय चरितम भी एक प्रकार का महाकाव्य है। इस महाकाव्य के अंतर्गत 22 सर्ग हैं, इसमें 2830 पद्य हैं। इसका जो कथानक है आदि कि इसको जो संकलित किया गया है ये महाभारत के नलोपाख्यान से सम्मिलित है। अब इस छोटे से नलोपाख्यान को इन्होंने 22 सर्गों में बहुत ही विस्तृत रूप दिया है, बहुत ही सुंदर काव्यात्मक वर्णन इसमें किया है। इसके अंतर्गत क्या है, नल और दमयंती की प्रणय कथा इसमें वर्णित है, इसलिए प्रणय कथा है तो इसमें श्रृंगार रस है, वैदर्भी रीति है और माधुर्य गुण है।
अब ये देखते हैं कि बृह्त्त्रयी में जो तीन रचनाएं हैं, उन तीन रचनाओं की सर्वश्रेष्ठ रचनी इसको कहा जाता है। इसके अंतर्गत नल दमयंती का जब स्वयंवर होता है, उस स्वयंवर के अंतर्गत राजा नल जो है, अनेक देवता मिलकर के उनके ही जैसा रूप धर लेते हैं, पांच देवता मिलकर के, तो वहाँ पर पंच नली यानी कि नल के पांच रूपों का बहुत ही सुंदर इन्होंने उल्लेख किया है। तो पंच नली नाम से ये प्रसिद्ध है। तो प्रश्न सीधे सीधे पूछा जाता है कि बृह्त्त्रयी की एक रचना में पंचनली की उपस्थापना की गई है, तो नैषधीय चरितम उसका उत्तर होगा। यहाँ पर श्लेष के वर्णन से बहुत सुंदर वर्णन किया गया है। इनमें श्रीहर्ष जो हैं बारहवीं शताब्दी, यानी इसके जो लेखक हैं ये बारहवीं शताब्दी के लेखक माने जाते हैं श्रीहर्ष, जिनका कि नैषधीय चरितम है। इनके पिता हीर थे, श्री हीर, मामल्य देवी इनकी माता का नाम है, ये इनके माता पिता हैं। ग्रंथ को बहुत ही क्लिष्ट बताया गया है। इसमें इन्होंने एक उक्ति कही है कि खलह माँ खेलतु, यानी कि मेरा जो काव्य है इससे खल यानी दुष्ट व्यक्ति न खेले, केवल संस्कृत का सच में जो अध्येता है, संस्कृत का अनुशीलन करता है, वही व्यक्ति इसका अध्ययन कर पाए, इसलिए इन्होंने अपने ग्रंथ को बहुत ही क्लिष्ट बना दिया है। फिर कहते हैं इनके लिए इसीलिए प्रसिद्ध है नैषधम विद्वदौषधम, नैषधीय चरितम जो है विद्वानों के लिए औषधि की तरह काम करता है। और कहा जाता है नैषधे पदलालित्यम, इनका पदलालित्य बहुत ही प्रसिद्ध है। जैसे कि कहा जाता है कि उपमा कालिदासस्य भारवेरर्थगौरवम दंडिन पद, और जो पदलालित्य प्रसिद्ध है, इसी प्रकार जो नैषधीय चरितम है इसका पदलालित्य बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। तो इस प्रकार बृह्त्त्रयी की तीन रचनाओं का हमने एक संक्षिप्त वर्णन यहाँ पर किया, क्योंकि इन्हीं के सर्गों को बार बार पूछा जाता है, इन्हीं के महाकाव्यों की जो टीकाएं हैं उसके विषय में पूछा जाता है, इनका जो शीर्षक है शीर्षक क्यों रखा गया है, इसकी जो छोटी सी घटना है उस घटना के विषय में पूछा जाता है, इसका कथानक कौन सा था इसके विषय में पूछा जाता है। यानी कि अब तक जितने भी पेपर हुए हैं मुश्किल से एक या दो तीन पेपर ऐसे छूटे होंगे जहां पर बृह्त्त्रयी में से प्रश्न न पूछा गया हो। पिचानवे प्रतिशत जितने भी संस्कृत से संबंधित प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं उन सभी में नैषधीय चरित्र बृह्त्त्रयी से संबंधित प्रश्न पूछे ही जाते हैं। इन तीनों रचनाओं में से या तो किसी का सर्ग पूछा जाए, किसी का कथानक पूछा जाए, किसी का रस पूछा जाए, किसी के सर्गों की संख्या पूछी जाए, इनके लेखकों का नाम पूछा जाए, या सीधा ये पूछ लिया जाए कि निम्नलिखित में से बृह्त्त्रयी में परिगणित रचना नहीं है, तो इसमें से प्रश्न पूछे ही जाते हैं। तो आज हमने बहुत ही महत्वपूर्ण विषय का आज अध्ययन किया है। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। यदि आपको वागीश्वरी पर दी गई सामग्री अच्छी लगती है तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और अपने मित्रों के साथ इसे शेयर कीजिए। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।